हाँ जी, क्या हाल है सभी के? जय हिंद सभी को। सबसे पहले आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। ठीक है, पिछली जो हमारी वीडियो आई थी जिसमें हमने रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज के बारे में फेज वन के बारे में देखा था कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट इंसिडेंट हुए इंडिया के अंदर, इंडिया के बाहर। अब आते हैं रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज फेज टू, जो कि 1920 से लेकर 1930 तक चला। ठीक है, इसके अंदर जो सबसे पहली इंपॉर्टेंट केस आता है वो आता है आपका काकोरी कॉन्स्पिरेसी, 1925 के अंदर होता है। बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी? हिंदुस्तान रिपब्लिकन ऑर्गेनाइजेशन। ये लोग क्या सोच रहे थे कि भैया राष्ट्रवाद की विचारधारा लोगों के अंदर फैलानी है, लेकिन कैसे फैलाएं, पैसा ही नहीं है हमारे पास, तो पैसा कहां से लाएं, फाइनेंस कैसे करें। तो क्या सोचा इन लोगों ने कि भैया एक ट्रेन है जो कि लाहौर से लखनऊ जा रही है और उसके अंदर ब्रिटिशर्स का क्या पड़ा है, खजाना है, ट्रेजर है, हम उसको लूट लेते हैं। तो इन्होंने क्या सोचा कि काकोरी के अंदर जाएंगे, एक रेलवे स्टेशन है, वहां पे ट्रेन को रोकेंगे, लूट लेंगे। ये इन्होंने कर भी लिया। 9 अगस्त 1925 को इन्होंने ट्रेन रोकी काकोरी स्टेशन पे और वहां से सब कुछ लूट लिया। कौन कौन थे उस टाइम पे? आपके रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला, रोशन सिंह, राजेंद्र हरि और चंद्रशेखर आजाद। टोटल 10 मेंबर हुआ करते थे, चंद्रशेखर आजाद भी थे उसके अंदर। सबको पकड़ लिया गया बाद में, लेकिन सिर्फ चंद्रशेखर आजाद नहीं पकड़े गए, वो थे अंडरग्राउंड, 3 साल के लिए अंडरग्राउंड हो गए थे। ठीक है, तो जिनको पकड़ा गया उनमें से 4-5 को तो फांसी पे लटका दिया गया और बाकी सबको सेलुलर जेल, काला पानी, काल कोठरी भेज दिया गया। 1927 के अंदर आपके चंद्रशेखर आजाद वापस पिक्चर में आते हैं और नॉर्थ इंडिया के अंदर लोगों को दोबारा जोड़ने लगते हैं कि चलो भैया अब कुछ बड़ा करते हैं। अब इस टाइम पे ऑलरेडी जो आपकी राष्ट्रवाद की विचारधारा है वो पीक पर है, बहुत ऊंचाई पर है। क्यों सर? क्योंकि एंटी साइमंट मूवमेंट चल रहा है इंडिया के अंदर। दूसरा, बंगाल के अंदर सुभाष चंद्र बोस एक्टिव हो चुके हैं, वो लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं। ठीक है, सितंबर 1927 के अंदर जो आपकी हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी आर्मी थी, बेसिकली उसका नाम चेंज करके कर दिया गया हिंदुस्तान सोशल रिपब्लिकन एसोसिएशन। किसने किया? चंद्रशेखर आजाद ने। ठीक है, अब इस हिंदुस्तान सोशल रिपब्लिकन एसोसिएशन के अंदर आपके कई मेंबर्स आए, जैसे कि भगवान भगत सिंह आए आपके, ठीक है, और भगवती चरण वोरा आए। भगवती चरण वोरा ने एक बुक लिखी है फिलोसफी ऑफ बॉम्ब। ठीक है, असल में इस पे इसका कुछ पार्ट भगत सिंह ने भी लिखा हुआ है, ये आपके पीवाईक्यू में भी आया था कि ये बुक किसने लिखी है, उसके अंदर भगत सिंह ऑप्शन था तो भगत सिंह सही था वो। ठीक है, बेसिकली इसके अंदर इन्होंने बात करी है कि कोई ऐसा स्टेट, मतलब एक देश ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर कोई भी एक्सप्लोइटेशन ना हो, किसी के साथ भी कोई अत्याचार ना हो। बेसिकली ये बुक क्यों लिखी गई थी? क्योंकि गांधी जी ने एक उस टाइम पे ना एक आर्टिकल छापा था जिसको कहते हैं कल्ट ऑफ बॉम्ब। ये कल्ट ऑफ बॉम्ब की एक आर्टिकल था जो कि गांधी जी ने लिखा था और इसमें इन्होंने क्रिटिसाइज किया था इन सब हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन वालों को कि तुम तो रिवॉल्यूशनरी हो, तुम तो गोला फाड़ते हो, ठीक है, तुम वायलेंस करते हो। तो उसके रिप्लाई में ये बुक लिखी गई थी।
ठीक है, और कौन कौन थे? जयदेव कुमार, सुखदेव, राजगुरु और भी बहुत सारे थे जो कि एचएसआरए के साथ जुड़े हुए थे। क्या कर रहे थे? जितना भी यूथ है, जो भी यंग ब्लड है, यंग जनरेशन है, उनको मोटिवेट कर रहे हैं, गांव-गांव जाके लोगों को बता रहे हैं कि किस तरह से हमें ब्रिटिशर्स को हटाना है। ठीक है, इन्हीं में एक और लीडर थे आपके शरद चंद्र, जिन्होंने एक बुक लिखी है पाथरे डाबी। ये शरद चंद्र वही है जिन्होंने नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन बनाया था, जो कि फाइनली 1961 में एनसीईआरटी बना था। ठीक है, तो भाई साइमन कमीशन चल रहा है, ठीक है, साइमन कमीशन इंडिया के अंदर घूम रहा है 1928 के अंदर। जहां पे भी साइमन जाता था वहां पे उसको काले झंडे दिखाए जाते थे और नारा आता था कि भाई साइमन गो बैक, पीछे से सारी जनता गो बैक, एक आगे लीडर बोलेगा साइमन, पीछे से बोलेंगे गो बैक। इस तरीके नारेबाजी हो रही है, काला झंडा दिखाया जा रहा है। ठीक है जी, जैसे ही साइमन कमीशन लाहौर पहुंचा वहां पे लाला लाजपत राय प्रोटेस्ट कर रहे थे। जब प्रोटेस्ट चल रहा था तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने लाठीचार्ज किया। जब लाठीचार्ज किया तो लाला लाजपत राय की हो गई मृत्यु। ठीक है, ये इंसिडेंट है आपका नवंबर का। बेसिकली जो लाठीचार्ज हुआ था वो अक्टूबर में हुआ था। उस टाइम लाला लाजपत राय को फिर हॉस्पिटल में भर्ती किया गया, लेकिन नवंबर 1928 में उनकी हो जाती है मृत्यु। ठीक है, भगत सिंह बहुत ज्यादा गुस्सा हुए इस बात को लेके, भले ही उनके लाला लाजपत राय के साथ आइडियोलॉजिकल डिफरेंस थे, लेकिन वो बहुत रिस्पेक्ट करते थे। भगत सिंह बहुत रिस्पेक्ट करते थे किनकी? लाला लाजपत राय की। उनके लिए उन्होंने एक आर्टिकल भी लिखा था, the lost leader. Bhagat Singh ने आ, लाला लाजपत राय के लिए आर्टिकल लिखा, लिखा था द लॉस्ट लीडर. इसी बात पे इन्होंने आपके भगत सिंह ने यही लाइन बोली थी, क्या? आज जो तेरा खून ना खोला, खून नहीं वो पानी है, देश के काम ना आए जो बेकार वो जवानी है। ठीक है जी, इसी का कंटिन्यूएशन है क्या? मेरठ कॉन्स्पिरेसी। असल में हुआ क्या, भगत सिंह जी ने डिसाइड किया, क्या डिसाइड किया कि भाई लाला लाजपत राय को स्कॉट नाम का ऑफिसर था, उसने लाठी मारी थी तो मैं इसका बदला लूंगा। तो हुआ क्या, स्कॉट को मारना था लेकिन मार दिया गलती से किसको? सॉन्डर्स को। उस दिन स्कॉट की बाइक सॉन्डर्स लेके चला गया। तो भैया क्या करा भगत सिंह जी ने, सॉन्डर्स को गलती से गोली मार दी। और जैसे ही गोली, ये इंसिडेंट है दिसंबर दो हजार अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस का, एचएसआरए ने एक पैम्पलेट पब्लिश करा और क्या बोला, ब्यूरोक्रेसी बिवेयर, जितने भी ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन में लोग बैठे हो संभल के रहो। और उसके बाद सारे के सारे हो गए अंडरग्राउंड, गोली मारी और सारे के सारे हो गए अंडरग्राउंड। तो भगत सिंह के जो आपके एचएसआरए के मेंबर्स थे भगत सिंह वगैरह, उनको लगा कि यार हमने सॉन्डर्स को मारा तो शायद ब्रिटिश ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के कान में कुछ जू रिंग जाए, कुछ अच्छे स्टेप ले ले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ये सब के सब कौन है, बहरे बने बैठे हुए हैं ब्रिटिशर्स के जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हैं। अब क्योंकि इनको हमें सुनवाना है, इन बहरों को कुछ हमारी गूंज सुनाई देनी चाहिए, एचएसआरए एचएसआरए वालों ने सोचा कि भाई एक काम करते हैं, पार्लियामेंट के ऊपर बॉम्ब फोड़ देते हैं, लेकिन बॉम्ब को इस तरीके से फोड़ेंगे कि किसी को चोट ना लगे। क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत सारे इंडियंस भी होंगे। ठीक है, तो भाइयों दोनों ने क्या किया, भगत सिंह और उनके साथ बटुकेश्वर दत्त थे, इन्होंने क्या करा, अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस के अंदर पार्लियामेंट के अंदर बम फोड़ दिया, असेंबली के अंदर, और सरेंडर कर दिया। बेसिकली इन्होंने सरेंडर क्यों किया था? सरेंडर इसलिए किया था ताकि वो इस चीज को एक प्रोपागेंडा बना दे जिससे लोग और ज्यादा मोटिवेट हो जाएं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
ठीक है, ऐसा नहीं हुआ। तो इसमें कई चीजें आई सामने, भाई इनको अरेस्ट किया और इनको क्या दे दी, फांसी की सजा दे दी कि लाइफ सेंटेंस, इनको फांसी की सजा देनी है। तो लोगों ने कहा कि भाई इन्होंने जो बम फोड़ा है पार्लियामेंट के अंदर, उससे कोई मरा थोड़ी ना, तो आप उस बेसिस पे कैसे फांसी दे सकते हो। असल में ये तो केस ही नहीं था। केस जो ब्रिटिशर्स वालों ने बनाया वो बनाया सॉन्डर्स का, कि आपने सॉन्डर्स को गोली मारी थी, उस बेसिस पे हम आपको लाइफ इंप्रिजनमेंट दे रहे हैं। तो फाइनली क्या होता है, 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजदेव, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दी जाती है। एक दिन पहले ही दे दी जाती है, असल में इनकी 24 को होनी थी, ठीक है, लेकिन इतना ज्यादा बाहर प्रोटेस्ट चल रहा था कि चुपचाप इन्होंने रातों रात 23 तारीख को एक दिन पहले फांसी दे दी, ठीक है। एक जतिन दास एक लीडर हुआ करते थे, उन्होंने इसी के खिलाफ हंगर स्ट्राइक करी और जेल के अंदर उनकी भी मृत्यु हो गई। जब आपके भगत सिंह जी की मृत्यु हो रही थी उससे जस्ट पहले उन्होंने जो सबसे लास्ट आर्टिकल लिखा था उसका नाम था why I am an atheist, ठीक है। उसके बाद जो आपके चंद्रशेखर आजाद थे भैया, वो भी पकड़े गए कहां पे, इलाहाबाद के अंदर, उन्होंने अपने आप को गोली मार ली। बेसिकली इलाहाबाद में चंद्रशेखर आजाद किसी को मिलने गए थे, लेकिन किसी ने उनकी मुखबरी कर दी, किसी ने बीच में विभीषण वाला काम कर दिया कि चंद्रशेखर आजाद इलाहाबाद गए हैं। वहां पे पुलिस वालों ने घेर लिया, जब घेर लिया तो चंद्रशेखर आजाद ने क्या कर लिया, खुद को गोली मार ली, सुसाइड, ठीक है जी। अब आ जाते हैं कहां पे, बंगाल के अंदर। बंगाल के अंदर वो अनुशीलन समिति और युगांतर वाले थे, ठीक है, वो बीच में आते हैं फिर चले जाते हैं। तो अभी सेकंड फेज में वो दोबारा एक्टिव होते हैं। दोबारा क्यों एक्टिव होते हैं भाई, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था 1921-22 के टाइम पे, उस टाइम पे गांधी जी ने वापस ले लिया, रोक दिया था। तो जो यूथ था, जो युवा वर्ग था, वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया कि यार ऐसे कैसे बीच में चलते हुए रोक दिया। उसी टाइम पे जो आपके सुभाष चंद्र बोस थे, उन्होंने जस्ट आईसीएस को रिजाइन दिया था, इंडियन सिविल सर्विस क्रैक करा, ठीक है। उसके बाद अपनी वो कर रहे थे, ट्रेनिंग करी, 4 महीने में ही इन्होंने रिजाइन कर दिया। और फिर क्या कर रहे हैं, जो युगांतर के अंदर जो मेंबर हुआ करते थे उनको मोटिवेट कर रहे हैं, ठीक है। सी आर दास के न्यूज़पेपर में ये अपने आर्टिकल्स लिख रहे हैं। उन्हीं आर्टिकल से मोटिवेट होके एक बंदा था जिसका नाम था गोपीनाथ शाह। गोपीनाथ शाह ने सोचा कि मैं बंगाल के कमिश्नर ऑफ पुलिस को गोली मार दूंगा। उस टाइम पे वो था चार्ल्स थगाट। तो भैया गोपीनाथ शाह मारने तो चला गया, लेकिन उसकी बजाय चार्ल्स थगाट की जगह किसी और को मार दिया। जब किसी और को मार दिया तो पुलिस ने इसको पकड़ लिया और फांसी पे लटका दिया। जब इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई कि भैया ये क्यों हो रहा, क्यों हुआ ऐसा, तब उन्हें पता चला कि भैया सुप्रीम जो आपका सुभाष चंद्र बोस है वो सबको क्या कर रहा है, मोटिवेट कर रहा है। तो सुभाष चंद्र बोस अब पुलिस के टारगेट बन गए, उनको जेल के अंदर डाल दिया गया। 1927 के अंदर फिर उनको छोड़ भी दिया गया। लेकिन उन 3 साल में सुभाष चंद्र बोस ने कुछ नहीं किया, एकदम पैसिव मोड में, शांत मोड में चल रहे हैं। शरद चंद्र जी ने एक बुक लिखी थी, कौन सी, पथरे डाबी, जिसमें क्या कहानी है कि एक बंदा है जो कि एक सीक्रेट ग्रुप चला रहा है और वो क्या कर रहा है, ब्रिटिशर्स को ओवरथ्रो कर देगा। आपको सिर्फ नाम याद रखना है कि शरद चंद्र चटर्जी ने बुक लिखी है पाथे डाबी।
ठीक है, उसके बाद फाइनली आपकी आती है चिट्टागोंग आर्मरी रेड। चिट्टागोंग कहाँ है? बेसिकली आपका है बांग्लादेश वाला जो रीजन है आपका, यहाँ पे ये आपका चिट्टागोंग, ये बांग्लादेश पूरा। तो सूर्य सेन जी थे, सूर्य सेन एक टीचर हुआ करते थे, ठीक है। उन्होंने क्या सोचा कि भाई चिट्टागोंग के अंदर इस जगह में ना भाई ब्रिटिशर्स की आर्मी आर्मरी है, आर्मरी मतलब जहां पे असला बारूद गन्स वगैरह रखी जाती हैं। तो इन्होंने सोचा कि उसको उड़ा देते हैं, मतलब उसको लूट लेते हैं। तो भाई 18 अप्रैल 1930 को जब साइड में आपका क्या चल रहा है, सॉल्ट सत्याग्रह जो गांधी जी दांडी मार्च कर रहे हैं वो चल रहा है, और इस समय आपका बांग्लादेश के अंदर नॉर्थ ईस्ट के अंदर क्या चल रहा है सर, चिट्टागोंग आर्मरी रेड। इन्होंने क्या करा, ब्रिटिश आर्मरी को रेड किया, वहां से लूट लिया, और इनकी आर्मी का जो नाम था वो था इंडियन रिपब्लिकन आर्मी। अब हुआ क्या, इन इन्होंने लूट तो ली, गन तो मिल गई, लेकिन कार्ट्रिजेस गोलियां नहीं मिली। क्यों? जब 1857 के अंदर रिवोल्ट हुआ था ना, तो ब्रिटिशर्स ने सबसे पहले सीख ये ली थी कि हम कभी भी गोलियों को और बंदूक को साथ में नहीं रखेंगे, ताकि आगे अगर कोई रिवोल्ट हुआ तो भैया ले ना पाए, रिवोल्ट जो भी कर रहे हैं वो दोनों चीजें ना मिल जाए। देखो कितना ध्यान रखा था ब्रिटिशर्स ने। तो भाई इनको गन्स तो मिल गई, लेकिन एम्यूनेशन वगैरह नहीं मिली, गोलियां नहीं मिली, तो कुछ फायदा नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने क्या किया, चिट्टागोंग इनका जो ऑफिस हुआ करता था वहां पे इंडियन फ्लैग गाड़ दिया कि भैया भारत है। और फिर क्या करने लगे, गुरिल्ला वॉरफेयर करने लगे पूरे के पूरे त्रिपुरा के हिली एरिया में गुरिल्ला वॉरफेयर। ठीक है, फाइनली 1934 में इनको कैप्चर कर लिया जाता है और लटका दिया जाता है। इन्हीं से मोटिवेट होके फिर और भी बंगाल के अंदर और भी ज्यादा क्या हो गई, आपकी रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी होने लगी, जिनमें लेडीज पार्टिसिपेट पार्टिसिपेशन बढ़ गया, वुमेन पार्टिसिपेशन बढ़ गया। जैसे एक बीना दास थी, उन्होंने बंगाल के लेफ्टिनेंट गवर्नर को गोली मार दी। एक शांति घोष और सुनीति चौधरी थी, उन्होंने भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को गोली मार दी। एक आपकी प्रतिलता वोडेयार नाम की एक लेडी थी, उन्होंने क्या करा, उन्होंने सोचा कि भाई ये जो रेलवे ट्रैक बिछा रखा है इसकी रेलवे लाइन ही उड़ा दो। फिर एक कल्पना दत्त थी, उन्होंने भी आर्मरी रेड में इनके साथ पार्ट लिया था। जवाहरलाल नेहरू भी इनके खिलाफ, इनके लिए आर्टिकल लिख रहे थे, इन सब के लिए, ठीक है, इन सब का सपोर्ट कर रहे थे जवाहरलाल नेहरू, तो उनको भी सिडिशन चार्ज मतलब देशद्रोह के रूप में जेल में डाल दिया। ये थी आपकी चिट्टा आर्मरी रेड। यही था सेकंड फेज ऑफ आपका क्या, रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज। ठीक है, अच्छा एक एक पॉइंट और उठता है बीच में कि आ, ऐसा बोला जाता है कि महात्मा गांधी चाहते तो बचा सकते थे किसको, भगत सिंह को, जब इरविन के साथ बात चल रही थी। ठीक है, तो इस इस चीज पे बहुत ज्यादा डिबेट होती है, लेकिन असल में प्रूफ हमें मिले हैं। गांधी जी ने बात करी थी इरविन से कि भाई आप भगत सिंह को छोड़ दो, लेकिन गांधी जी की सारी बातें मान ली गई थी, सिर्फ एक ये वाली बात नहीं मानी गई थी। ठीक है, गांधी जी ने अपनी तरफ से ट्राई किया था उनको बचाने का, लेकिन बहुत लोग कहते हैं कि गांधी जी ने नहीं किया, but we have proofs, letters हैं जिनसे पता चलता है कि महात्मा गांधी ने ट्राई किया था भगत सिंह को भगत सिंह को बचाने के लिए, लेकिन नहीं मानी थी उस समय ब्रिटिश सरकार। बेसिकली ये दोनों थी आपकी क्या, आ, हमने फेज वन देखा था कल आ, और आज देख रहे हैं हम क्या, अपना फेज टू। ये थी important revolutionary activities in India. आशा करता हूं आपको जल्दी रिवीजन हुआ होगा इन चीजों का, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से आता है। ठीक है, इन्हीं चीजों को बार बार रिवाइज करता हूँ। जितना ज्यादा आप रिवाइज करोगे उतना ही ज्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी पढ़ने की, याद रखने की। ठीक है, आशा करता हूं आपको ये वाला आ, क्लास पसंद आया होगा। आगे और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे ऐसी ही वीडियो लाता रहूंगा। अगर आपको और कोई आ, अपनी तरफ से किसी टॉपिक के बारे में जानना है तो आप वो कमेंट में फीडबैक में हमें बता सकते हो, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी ट्राई करूंगा, जितना ज़्यादा अच्छा हो सकेगा ताकि आपको याद हो सके। ठीक है, तब तक के लिए ध्यान रखो, रिवाइज करते रहो और जय हिंद।